स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आज बात करेंगे उत्तर प्रदेश के आयुर्वेद फार्मासिस्ट की जो भर्ती है उस पर, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे आप सभी के और जवाब देना ज़रूरी है। बहुत सारे क्वेश्चन भी हैं आप सभी के, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पे हम बात करेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपके कमेंट के हिसाब से ही हैं और उसके बाद से जो चीज़ें सामने निकल के आएंगी उस पर एक विश्लेषण हम अपने तरीके से देंगे ताकि सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाए, कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, हमने बताया कि जो आपकी भर्ती आई है UPSSSSC AYURVED PHARMACIST की भर्ती के ऊपर हम बात करेंगे। आयुर्वेद फार्मासिस्ट सिस्ट भर्ती, ठीक है। आप सभी को पता होगा कि जब से यह भर्ती आई है तब से विवादों का, अपवादों का एक सिलसिला जो है बन सा गया है। बहुत सारी चीज़ें जो है सामने निकल के आ रही हैं। जिन्होंने पेट दिया है वह खुश हैं, जिन्होंने नहीं दिया है वो दुखी हैं। कोई रीट दाखिल करने के लिए चला गया, कई लोगों ने दाखिल किया, रीट का क्या जवाब मिला, उसके अतिरिक्त अभी कितने रीट दाखिल किए गए हैं। दूसरी चीज़, भर्ती से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन पॉजिटिव आने वाली है या कोई निगेटिव आने वाली है, भर्ती में कितने फॉर्म पड़े और कितने जो कैंडिडेट हैं हमारे द्वारा तैयारी कर रहे हैं और उनका किस हिसाब से प्रदर्शन है, ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो आयुर्वेद भैषजिक हैं उनकी सबसे पहले जो बात होगी उनकी जो भर्ती है उस पे कि भर्ती किस हिसाब से आई है और क्या होने वाला है। तो आपको बताएं कि जो इनकी भर्ती है 1002 सीट पर है, सभी को पता होगा। और इनके जो आवेदन की अंतिम तिथि थी वह 3 मार्च थी, जो कि बीत चुकी है। अब संशोधन चल रहा है, जिनकी गलतियां हुई थी उनका संशोधन चल रहा है। गलतियों पे भी बहुत सारी चीज़ें निकल के आई, उस पर भी बात करेंगे। और आपके फॉर्म में जो अंडर प्रोसेस की प्रोसेस, अंडर प्रोसेस जो लिख करके आ रहा है उस पर भी बात होगी, ठीक है। बहुत सारे पॉइंट हैं और लास्ट तक बने रहिएगा ताकि एक भी पॉइंट जो है, एक भी डाउट जो है छूटे ना, ठीक है। तो भर्ती में एक, एक हज़ार दो पोस्ट निकली है, जिसकी अंतिम तिथि जो है 3 मार्च थी, जो कि बीत चुकी है। अब संशोधन का समय चल रहा है और जो सुधार का जो समय है वह 11 मार्च तक ही है। 11 मार्च से पहले सुधार आपको करा लेना है, ठीक है। 1002 सीटें हैं। अब दूसरी चीज़, जिन्हें आपत्ति थी, जिन्होंने पेट नहीं दिया था, पेट परीक्षा नहीं दिया था, उन्होंने रीट दाखिल की कोर्ट में, जिनकी रीट जो है पेट के खिलाफ जो है यह रीट जो है कैंसिल हो गई।
क्या हो गई? कैंसिल हो गई, इसको अमान्य कर दिया गया, नकार दिया गया। ठीक है, एक याचिका और डाली गई थी, ये याचिका की बात कर रहे हैं हम, एक याचिका थी पेट के लिए, वह क्या हो गई? रद्द कर दी गई। इस याचिका पे दो सुनवाइयाँ हुई, उसके बाद से याचिका को रद्द कर दिया गया। ठीक है, एक और याचिका थी जिसमें यह था कि जो ओबीसी की जो सीट है वह बढ़ी ज़्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन इसको भी खारिज कर दिया गया, रद्द कर दिया गया, यह कह करके कि जो नियुक्तियां हुई हैं ओबीसी आयुर्वेद फार्मासिस्ट के जो इस समय कार्यरत हैं उनकी संख्याएं ज़्यादा हैं, इसलिए जो सीट है उसी हिसाब से निकाली गई है कि जितने पद खाली हैं जिन अभ्यर्थी या जिन भी समूह के जो लोग हैं उनके हिसाब से, जिन भी वर्ग के जो समूह के लोग हैं उनके हिसाब से जो रिक्तियां हैं निकली हैं। ठीक है, तो दो याचिकाएं थी, ये रद्द हो गई। इसके अतिरिक्त और चीज़ें बता दें कि बहुत सारे याचिकाएं जो हैं अभी भी पेंडिंग पड़े हैं, इस भर्ती को रोकने के लिए बहुत सारी चीज़ें अभी भी लगी हुई हैं। लेकिन एक पॉजिटिव चीज़ हम कहना चाहते हैं, सबसे ज़रूरी चीज़, जिन्हें पता है कि कुछ नहीं होने वाला है वो तैयारी में जुट गए हैं, क्योंकि पहले ही हमने बताया था कि जो भर्ती है वह 2100 सीट पे आने वाली थी। ठीक है, जिसमें से 1002 सीट पे जो रिक्ति है आ चुकी है, 1002 सीट पे आ चुकी है, लगभग एक हज़ार अंठानवे सीट जो है अभी भी बाकी हैं, बचे हुए हैं, मतलब कि इनमें इन सीटों पे अगले साल भर्ती आने वाली है, ये बात तो पक्की है। अब जिन्होंने पेट नहीं दिया, जिन्होंने पेट दिया, क्या चीज़ें लाभ होंगी, क्या नुकसान होंगी, ये चीज़ें भी बात करेंगे, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं पेट क्लियर जिनका है उनकी, तो आप सभी को बता दें कि जो फार्मासिस्ट है रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट जो रजिस्टर्ड हैं, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं वो लगभग 12,000 थे, मतलब कि फॉर्म निकलने तक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट इतने थे। उसके बाद से इनकी संख्या जो है लगभग 16,000 के लगभग पहुंच गई, 16,000 तक जो संख्या है वह पहुंच गई, मतलब कि 16,000 जो रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड जो फार्मासिस्ट हैं वो हो चुके हैं। ठीक है, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया। लेकिन जो पेट पास अभ्यर्थी हैं, जिन्होंने पेट पास किया है, उनकी संख्या मैक्सिमम, मैक्सिमम संख्या हम बता रहे हैं जो कि लगभग 3000 के लगभग ही है। पेट पास कितने लोग हैं? 3000 हैं, जो आयुर्वेद फार्मासिस्ट हैं, कोर्स कंप्लीट किए हैं और जो रजिस्ट्रेशन कराए हैं, उनकी संख्या मात्र 3000 है। ठीक है, आपको एक चीज़ और बता दें कि आरटीआई डाल दी गई है, कितने फार्म पड़े हैं उसका जवाब एक दो रोज में आ जाएगा, पेंडिंग है। लेकिन अनुमानतः अगर हम ज़्यादा बताएंगे तो अनुमान हमारा ये है कि लगभग बाईस सौ से उनतीस सौ जो फॉर्म है वो पढ़ने की संभावना है, इससे ज़्यादा नहीं। बाईस सौ से उनतीस सौ फॉर्म पढ़ने की संभावना है, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि जो पेट अभ्यर्थी हैं उनके हिसाब से ही फॉर्म पढ़ेंगे। दूसरी चीज़, अब कमेंट कई लोग का आ रहा है कि एक लाख फार्म पड़ चुका है, कई लोग का आ रहा है पचास हज़ार पड़ चुका है, कई लोग का कमेंट, अभी एक कमेंट हम देखे जिसमें बताया जा रहा था कि चौंसठ लाख फार्म पड़े हैं, पता नहीं किस हिसाब से चौंसठ लाख, कई लोग बता रहे हैं कि नहीं चौंसठ लाख फार्म पड़ गए हैं, पचास हज़ार पड़ गए हैं, एक लाख पड़ गए हैं, कहाँ से आ गए हमको तो समझ में नहीं आ रहा है। जब पेट अभ्यर्थी जब इतने नहीं हैं और जब रजिस्ट्रेशन इतने लोग का ही है तो फार्म कहाँ से पढ़ेंगे। अगर आपके पास सामान्य बुद्धि भी है तो आप सोच सकते हैं कि जब रजिस्ट्रेशन इतना है, अगर सब भी डाल देंगे तो इससे ऊपर तो नहीं जाएगा ना फॉर्म, और अगर इससे ऊपर चला भी गया तो इनके इन केस जो है फॉर्म अप्लाई करने का जो तरीका है आपने भरा होगा तो आपको अच्छे तरीके से पता होगा कि फॉर्म लॉगिन कैसे हो रहा है। आपके पेट एग्जाम जो हज़ार जो 2023 का आपने पेट एग्जाम दिया है उससे फॉर्म लॉगिन हो रहा है, तो कैसे संख्या बढ़ेगी? संख्या बढ़ने की कोई बात है ही नहीं, ठीक है। तो ये हुई बात आपके फॉर्म की कि कितने लोगों ने लगभग फॉर्म भरा होगा, ठीक है। अब ये बातें हो गई, दो तीरे दो चीज़ें हमने क्लियर कर दी। पहली चीज़ हमने क्लियर की कि जो 1002 सीटें हैं उस पर नियुक्ति निकली, कई याचिकाएं डाली गई, कई याचिकाएं खारिज हो गई, बहुत सारी याचिकाएं अभी बची हुई हैं जिन पे सुनवाई चल रही है, लेकिन हम ये बता रहे हैं कि आप सकारात्मक रहिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और हम किसी के पक्ष में भी नहीं है, किसी के विपक्ष में भी नहीं है। जो बच्चे पेट नहीं दे पाए हैं वह भी हमारे ही विद्यार्थी हैं, जिन्होंने दिया है वो भी हमारे ही विद्यार्थी हैं। लेकिन जो चीज़ सही है उस पर बात करते हैं कि पेट परीक्षा जो है वह कोर्ट जो है नहीं रद्द कर सकता है। जिन्होंने पेट दिया है और जिन्होंने नहीं दिया है बिना पेट के उनको सम्मिलित नहीं कराया जा सकता। इस चीज़ पे जो याचिकाएं हैं या जिस वकील को आप पैसा दे रहे हो वो आपका बस नुकसान कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब सबसे ज़रूरी चीज़, भर्ती कई लोग कह रहे हैं कि रद्द हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो भर्ती कुछ नहीं होने वाला। भर्ती प्रक्रिया जैसे है उसी तरह से चलेगी और इसी तरह से चलती रहेगी। अब फॉर्म का हमने बता दी कितने फॉर्म पड़ चुके होंगे, क्या चीज़ें हुई हैं, तो आरटीआई डल गई है। जब भी हो आजकल में वो आरटीआई के थ्रू आपको पता चल जाएगा कि कितने फॉर्म पड़े हैं, इसमें कोई लाग लपेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। दूसरी चीज़ आपके लिए एक पॉजिटिव चीज़ ये होगा कि जो एक हज़ार अंठानवे जो पोस्ट हैं जो आने वाली हैं वह अगले साल आएंगी लगभग 2025 में, संभावना यही है कि 2025 में आ जाएगी। तो इसलिए सारी चीज़ें छोड़ करके आप क्या कीजिए, जो जुलाई और अगस्त के बीच में, जुलाई और अगस्त के बीच में जो पेट एग्ज़ाम आता है, पेट का जो फॉर्म भरा जाता है, तो आप उस पेट के फॉर्म को भर दीजिएगा। फॉर्म क्या करना है, भर देना है। कब आएगा फॉर्म?
पेट फॉर्म आएगा जुलाई या अगस्त में आ जाता है, तो पेट फॉर्म भर देना है, क्योंकि इस भर्ती में जाने के लिए आपको तब फिर पेट का फॉर्म मांगेगा, पेट का स्कोर कार्ड मांगेगा 2024 का, ठीक है। तो आपको ये पेट एग्ज़ाम देना है क्योंकि इस भर्ती में आपको मौका मिलेगा। और दूसरी चीज़, अभी से आप लग जाइए भर्ती की तैयारी में, एकमात्र भर्ती की तैयारी करने में लग जाइए, एकमात्र गोल बना लीजिए, लक्ष्य बना लीजिए कि आपको आयुर्वेद भैषजी की जो पोस्ट उसको लेना है। इसके अतिरिक्त कोई उद्देश्य लाइफ का आपके जीवन का नहीं होना चाहिए। जब इसको उद्देश्य बना के चलेंगे तो यह प्राप्ति अवश्य होगी। लेकिन एक चीज़ हम बता सकते हैं, पेट जिन्होंने नहीं दिया है उनको नुकसान तो बहुत ज़्यादा हुआ है, क्योंकि इस समय सुनहरा मौका था। अब उन्हें ये लग रहा है कि नहीं पता नहीं भर्ती आएगी नहीं आएगी, लेकिन आपको बस हम यह बता रहे हैं, सांत्वना नहीं दे रहे हैं, लेकिन यह कह रहे हैं कि जो नियमावली बनी थी उसमें जो संख्याएं हैं उसके हिसाब से अनुमानतः यही है कि जो एक हज़ार अंठानवे जो पोस्ट है वो ज़रूर आएगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, लग जाना है, तैयारी करनी है। दूसरी चीज़, जो लोग तैयारी कर रहे हैं, परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो जो आयुर्वेद भैषजी की तैयारी कर रहे हैं उनको हम बता दें कि आपकी जो परीक्षाएं हैं, अभी आपको पता है कि मार्च में ही जो है आचार संहिता लग जाएगी, मार्च में आचार संहिता लग जाएगी, तो एग्ज़ाम होने की कोई संभावना है ही नहीं। तो एग्ज़ाम आपके जो हैं जुलाई और अगस्त के आसपास हो सकते हैं, जुलाई और अगस्त के आसपास एग्ज़ाम जो है हो सकते हैं। अगर लेट हुआ तो सितंबर में भी जा सकता है, सितंबर में भी एग्ज़ाम जा सकता है। ये परीक्षा जो है आपका जुलाई या अगस्त के आसपास हो सकता है, ठीक है। तो जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक इन्फॉर्मेशन ये भी, और जो तैयारी करना चाहते हैं जिन्होंने पेट नहीं दिया है लेकिन चाहते हैं कि हम अभी से तैयारी करें, बाद में हम और अच्छा प्रदर्शन कर पाएँ, उनके लिए हम बता दें, आप सभी को सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये बतानी है कि हमारा जो आयुर्वेद का जो कोर्स है हमारे ऐप पे अभी भी लाइव है, चल रहा है। और आपको बता दूं कि हमारे पास अभी फ़िलहाल में जो बच्चों की संख्या है आयुर्वेद फार्मासिस्ट की, सात सौ सड़सठ जो है स्टूडेंट हमारे पास अभी पढ़ रहे हैं। सात सौ सड़सठ जो स्टूडेंट हैं वह अभी हमारे पास पढ़ रहे हैं, जिसमें हम कुछ दिन बाद आपको अलग-अलग कैटेगरी वाइज भी बता देंगे कितने एससी हैं, कितने एसटी हैं, ओबीसी कितने हैं, जनरल कितने हैं, इसमें हम बता देंगे। एक चीज़ हम आपको बताना चाह रहे हैं कि अभी भी हमारे पास जो है लगभग 1000 स्टूडेंट की जो सीट थी उसमें से सात सौ सड़सठ भर, भर चुकी है, और हम जो है अपने ऐप पे रजिस्ट्रेशन एडमिशन जो है बस 1000 स्टूडेंट आयुर्वेद फार्मासिस्ट को देने वाले हैं। नहीं तो सीटें जो ही भर जाएंगी तो फिर हमारे थ्रू जो हमारा इंस्टीट्यूट है फिर एडमिशन लेना बंद कर देगा। तो आप सभी को बता दें, जिन्हें भी तैयारी करनी है, अभी भी समय आपके पास है, जल्दी से जल्दी आप क्या कीजिए, AyurBhaskar App पे लॉगिन कीजिए और क्लासेस परचेज कर लीजिए आयुर्वेद फार्मासिस्ट की, और वो भी 1000 संख्या होने से पहले। जो अभ्यर्थी अभी ज्वाइन करते हैं उनको सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि जो फीस हमारी है उसी फीस में क्लासेस आपको दे दी जाएगी। लेकिन जैसे ही हमारे पास 1000 स्टूडेंट की एक तरह से क्वांटिटी हो जाती है, संख्या हो जाती है 1000 स्टूडेंट की, तो हम क्या करेंगे, फीस जो है बढ़ भी सकती है। तो इसलिए आपको नुकसान ना हो तो जल्दी से जल्दी क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए। और सबसे ज़रूरी चीज़ ये कि भर्ती की तैयारी करनी है, अगर आप इस भर्ती में नहीं सम्मिलित हो, अगली भर्ती में ज़रूर सम्मिलित होगे। उद्देश्य अगर लेके चलोगे तो भर्ती में आपको ज़रूर मौका मिलेगा, ठीक है। अब एक चीज़ और आपको बता दें कि जो लोग कमेंट कर रहे हैं कि 1 लाख फॉर्म पड़ गए, 2 लाख पड़ गए, 3 लाख पड़ गए, उनके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ ये हम बता दें कि आपको जो फॉर्म की संख्या आप गिन रहे हो वो पहले रजिस्ट्रेशन के आधार पे आप गिनिए, ठीक है। उस तरह से हवा में गिनने की ज़रूरत नहीं है। हमारे पास पूरा हर चीज़ का डाटा उपलब्ध है, सारे एनालिसिस किए हुए हैं, तो इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। अब बात करते हैं आपके फॉर्म की, जिन्होंने फॉर्म भरा और फॉर्म में दो चीज़ें वो जोड़ रहे हैं। एक कह रहे हैं कि सर हमने 600 नंबर में भर दिया, 600 अंक में भर दिया, जो कि अंतिम वर्ष का था। क्या था? अंतिम वर्ष का जो डिप्लोमा का मार्क था, हमने 600 भर दिया। कई लोग ये कह रहे हैं कि सर 1200 अंक में हमने भर दिया, मतलब उन्होंने क्या किया, फर्स्ट ईयर का और फाइनल मतलब कि सेकेंड ईयर का जोड़ करके 1200 भर दिया। तो कई लोग कह रहे हैं कि सर 600 भरे तो मेरा फार्म रुक गया है, अंडर प्रोसेस दिखा रहा है। क्या दिखा रहा है? अंडर प्रोसेसिंग, अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है फॉर्म। तो अब क्या मेरा फॉर्म संशोधन कराना पड़ेगा? जो 1200 वाले हैं वो सोच रहे हैं 600 करा लें, 600 वाले सोच रहे हैं 1200 करा लें। तो ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। आपने 600 भरा वो भी सही है, 1200 भी भरा वो भी सही है, इसमें कोई संशोधन की जरूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि आप 600 करा लेंगे तो अंडर प्रोसेसिंग से हट जाएगा, या आपको लगता है 1200 करा लेंगे तो अंडर प्रोसेसिंग से हट जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। एक नोटिस रिलीज हुई थी, जारी हुई थी, किसी, अब किसी का नाम नहीं लेंगे, उसमें लिखा हुआ था पूरा कि बोर्ड से बात हुई है, सारी चीज़ें हैं। तो उसके आधार पे भी अगर आपने फॉर्म भरा होगा तब भी सही है, और अगर 600 के हिसाब से भी भरे होंगे तब भी सही है, क्योंकि न तो जो UPSSSC है वो आपको लिखित में देगा कि आप कितने मार्क भरेंगे, कैसे भरेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। नियम ये होता है कि अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप सिंपली क्या है, आप अंतिम वर्ष का जो मार्क है वह दे करके फॉर्म को सबमिट कर सकते हो, या चाहें तो दोनों जो ईयर हैं उनको जोड़ करके परसेंटेज निकाल के कर सकते हो, क्योंकि यह जो है फॉर्म का आधार है, इससे आपका कट ऑफ वगैरह नहीं बनेगा। ऐसा नहीं है कि आप गलती परसेंटेज डाल दिए और इसी के आधार पे होना था तो आपकी नौकरी नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये बस क्या है, देखने के लिए है कि आपने जो एग्जाम दिया है, जो रोल नंबर है आपका, उसमें आपने कितना नंबर अर्जित किया है, वो सही है कि नहीं है, ठीक है। इसलिए आप अगर देखे होंगे तो अंतिम वर्ष का अनुक्रमांक मांग रहा होगा, तो अंतिम वर्ष का जब आप रोल नंबर भरोगे तो मार्क अगर दोनों ईयर का जोड़ के भरेंगे तो कैसे, वह किस हिसाब से सही होगा, कहाँ तक सही होगा, अपने हिसाब से आप समझ सकते हैं। उसमें दिया हुआ है रोल नंबर और स्लैश करके दिया है सर्टिफिकेट नंबर, रोल नंबर और सर्टिफिकेट नंबर। तो जब रोल नंबर और सर्टिफिकेट नंबर दिया है तो आप अंतिम वर्ष का ही रोल नंबर तो भर रहे हो, सेकेंड ऑप्शन की बात कर रहे हैं, दूसरा जो फॉर्म भर रहे होगे तो दूसरे नंबर में, पहले नंबर में तो इंटरमीडिएट का ही भरना था, तो दूसरे में जब आप रोल नंबर और सर्टिफिकेट नंबर आप थर्ड ईयर फाइनल का डाल रहे हो तो मार्क भी तो फाइनल ईयर का ही डालेंगे 600। 600 जब मार्क डालोगे तो परसेंटेज इसका जो ऑब्टेन्ड मार्क होगा वही डालेंगे, 420 या 450 जो भी आप पाए होंगे वो चीज़ यहाँ पे भरेंगे, तभी ना इस फॉर्म को सबमिट करोगे। अब 1200 औचित्य अगर आपको लगता है कि आपका 1200 सही है तो आप भर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप 600 भरिए, 1200 भरिए, फॉर्म अंडर प्रोसेसिंग ही रहेगा, ऐसा नहीं है कि फॉर्म अंडर प्रोसेस से हट जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब हम आपको बताते हैं कि फॉर्म अंडर प्रोसेस के बाद होगा क्या। अभी आज जो 8 तारीख है, आज 8 मार्च है, 8 मार्च है और संशोधन की जो तिथि है 11 मार्च तक है, 11 मार्च तक है। इसमें कई लोगों का वेरीफाई भी हो जाएगा, चाहे वो 1200 भरे हो, चाहे 600 भरे हो, चाहे 1200 भरे हो या 600 भरे हो, वेरीफाई हो जाएगा 12 मार्च के बाद वेरीफाई, ठीक है। बहुत लोगों का ऐसा भी होगा कि बारह मार्च, ग्यारह मार्च जो है अंतिम बीत जाएगा तब भी आपका वेरीफाई नहीं होगा, अंडर प्रोसेस में ही रहेगा, ठीक है, अंडर प्रोसेस में ही रहेगा, इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर आपने इसके पहले कभी यूपी, UPSSSC का कोई भी एग्जाम दिया होगा तो आपको ये पता होगा कि अंडर प्रोसेस क्यों लिखता है। ये एक तरह से प्रोसीजर है, जब फॉर्म आपका कमीशन ऑफिस पहुंच जाता है तो उसके बाद से अंडर प्रोसेसिंग दिखाता है और तब तक दिखाएगा, कई लोगों का तो तब तक दिखाता है जब तक एडमिट कार्ड नहीं आ जाता है, ठीक है। तो ये कोई बड़ी बात नहीं, अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और दूसरी चीज़, आप संख्याओं के ऊपर न जाइए, कितने लोग उन्होंने फार्म डाला, क्या डाला, आरटीआई पड़ी है, जो ही अभी पता चलेगा आप सभी को बता दिया जाएगा। दूसरी चीज़, तैयारी मन से कीजिए और AyurBhaskar क्लासेस जो है बहुत ही बेहतरीन तैयारी करा रहा है। आप जल्दी से जल्दी ऐप परचेज कर लीजिए।
ऐप लेने के लिए बहुत ही ईजी वे है। आप प्ले स्टोर पे जाइए, AyurBhaskar सर्च कीजिए, ऐप मिलेगा। वहाँ से अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करेंगे आपको कोर्स दिखेगा आयुर्वेद फार्मासिस्ट का। ऐप पे मेरी फ़ोटो भी चल रही है, आप फ़ोटो क्लिक करेंगे, फ़ोटो पे क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आयुर्वेद फार्मासिस्ट का कोर्स खुल भी जाएगा। वहाँ से भी ऐप परचेज कर सकते हैं। पेमेंट का थोड़ा सा चेंजिंग हो गया, बाई नाउ करने के बाद से I am interested दिखा रहा है। वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके व्हाट्सएप और मैसेज में लिंक जाएगी पेमेंट करने की, वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हो। नहीं तो आप डायरेक्टली क्या कीजिए, गूगल में AyurBhaskar लिख दीजिए। AyurBhaskar लिख करके जैसे ही लॉगिन करोगे, जैसे ही सर्च करोगे AyurBhaskar, तो आपको हमारा जो ऑफिशियल वेबसाइट है दिखेगा। वहां से लॉगिन करके डायरेक्ट जो है आप क्लास वहीं से परचेज कर सकते हो। आप फ़ोन में चलाइए, उसे कोई दिक्कत नहीं है। डेस्कटॉप साइट पे जा करके या लैपटॉप पे जा करके आप हमारी साइट जो है खोल करके वहाँ से डायरेक्ट क्लासेस ले सकते हो। अभी भी मौका है, जिन्होंने क्लासेस नहीं ली है वो क्लासेस ले लें ताकि तैयारी आपकी बेहतरीन हो जाए। और सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि मुख्य परीक्षा के द्वारा आपका सिलेक्शन होना है। जितना बेहतरीन आप तैयारी करोगे उतना सिलेक्शन आपका पक्का होगा। वीडियो अच्छी लगती है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गई तो दूसरों तक पहुंचाने के लिए आप सभी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कोई भी आपको ऐप से रिलेटेड कोई भी इशू आता है, पेमेंट नहीं कर पाते हैं, तो मोबाइल नंबर नोट कर लीजिए, इस पर आप कॉल कर सकते हैं, संतानवे चौरानवे सोलह इक्कीस छत्तीस। और एक और ज़रूरी बात, एक और ज़रूरी बात ये कि आपने अगर ऐप इंस्टॉल किया होगा तो वहाँ पे प्रोफाइल के पास से जाइएगा, कॉन्टैक्ट अस है, वहाँ पे कॉल करेंगे तो डायरेक्ट हमारे ही ऑफिस में कॉल लगने वाली है, आपकी सारी जो समस्याएं हैं यहाँ से सुलझा दी जाएंगी। ठीक है, तो वीडियो इंपॉर्टेंट लगती है तो दूसरों तक जरूर शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।